देश के अंदर बहुत सी सरकारे आई बहुत सी सरकारे गई अजादी के 75 साल बीतने के बाद भी आज तक निताओं ने केवल सवाल और जवाब किये पर जमेनी सतर पर चमार रेजिमेंट के लिए कोई कारे नहीं करा जैसे हम लोग जनरली कहते ना कि दादा जी पापा जी कहानी सुनाओ मुझे कोई कहानी सुनाओ कुछ कहानियां याद हैं आपको तो चमार रेजिमेंट का जो मेमोरियल है वो यहाँ पर स्तापित कर दिया गया है जो चमार एजिमेंट का स्मारक है जिसमें बैसन प्रतीक है गोल्डन कलर का बहुती खुबसूरत यहां पर बना दिया गया है और ये हासी नाम की जगए अरियाना में वहां के बीर फार्म नाम के गाउं में इस्तापित किया गया है प्रथम चमार रेजिमेंट मेमोरियल के नाम से तो इसको बनाने वाली जो टीम है और जो उसमें शामिल लोग थे चमार एजिमेंट के जो स्थैनिक थे उनके परिवारों के लोग भी याँ पर मौजूद हैं तो उनसे रूबरू कराते हैं उनसे बात कराते हैं आप चमा रेजिमेंट मेमुरियल ट्रस्ट के अध्यक्ष है मंजीत मुखरा तो इनकी टीम ने ये इतियास रचा है ये क्या मनशा थी क्यों ख्याला है कि ऐसा करना चाहिए देश के अंदर बहुत सी सरकारे आई बहुत सी सरकारे गई अजादी के 75 साल बीतने के बाद भी आज तक निताओं ने केवल सवाल और जवाब किये पर जमेनी सतर पर चमा रेजिमेंट के लिए कोई कारे नहीं करा चाहिए वो विदान सबा हो चाहिए वो लोग सबा हो लेकि तो हमने दीरे दीरे परिवारों तक पहुचना शुरू करा, हमें पता लगा करीबन 97 परिवार ऐसे हैं, 97 परिवार ऐसे हैं जो चमार रेजिमेंट के अंदर थे शहीद हुए थे और हमने पूरा इतिहास खंगाला, तो हमारे युवा टिम ने सोचा, फिर हमने एक ट्रस्ट बनाई, ट्रस्ट का नाम रखा चमार रेजिमेंट मैमोरियल ट्रस्ट, हमने जमीन देखनी शुरू करी, पता नहीं हम कितने गाओं में घुमें, पर कहीं ना कहीं, किशी ना किशी बात पर कोई ना कोई विरोध उत्पन हो रहा था, लेकिन अगर हम बात करें, पूरे हर्य और हमने का कि हमारा ये परपोजल है, और हमारी ट्रस्ट ऐसे से निर्मान करना चाहती है, क्योंकि जमीन खरीदना हो सकता हम ना खरीद पाए, हर्याने में जमीन बहुत महंगी है, और यहां देखा जए तो 300 गर ऐसी समाज के हैं, बाकी और समाज के घर कम है, ये जमीन क्य चाहती है, और सरपंच को मालिक आना हक होता है, वो किसी को भी दे सकते हैं, तो सबसे पहले गराम पर चाहते हैं, पास करा, फिर हमने अपनी टीम के टेक्निकल टीम के साथ ही कुबला को इसको इतना सर्च करो, कि गूगल पर इसका नाम जब आप डालेंगे, तो चमार लेकिन आने वाले वक्त में जो हमारा उदेश्य है, हम यहां पर म्यूजियम बनाएंगे, जिसके अंदर चमार रेजिमेंट को जो शहीद परिवार हैं, उनके मैडल्स रखे जाएंगे, उनसे जुड़े वे दस्तावेज हमारे पास उन परिवारों के पास है, वो रखे ज परिवारों को पैंशन दिलवाना, यह सबसे पहला हमारा उदेश्य है, और इसके लिए करीबन हजारों की संख्याएंगे, हमारी टीम आज काम भी कर रही है, हम सेंटर गोर्मेंट से भी बात करेंगे, चाहे हमें अंदोलन भी क्यों ना करना पड़े, बहाली की मांग है क् दोबारा बनाये जाए, चाहे हमार रेजिमेंट की बहाली की जाए, देखिए अगर मैं आपके मीडिया का धन्यवाद करना चाहूंग, आप इतनी दूर से यहां पर आए, बहाली की मांग तो बिलकुल शत परतिशत है, हम लोगों को उठाना है, इससे पहले एक बार अंद इससे प्रोग्राम देख पा रहे हैं, और चार घंटे के अंदर आपने देखा होगा, कि यहां पर राजनितिक आदमी कोई भी नहीं आया, यह समाज का प्रोग्राम है, और समाज ने इससे पूरा सयोग किया है, और इसको समार को बनाने में भी, बिलकुल समाज का सयोग हो, तो कई चीज़े मुम्किन हो जाती है, मैं आपको कई परिवारों से भी मिलाता हूँ, जो चमार एजिमेंट के सैनिक थे, जो वहाँ पर लड़ाई लड़ी थी, उनके परिवार के कुछ लोग भी यहां पर आई हैं, जिन्होंने इसका अभी न आपका नाम क्या है? अंजु जी आप चोधरी चंदर सिंग जी के परिवार से हैं, तो आपने उनसे मुलाकात हुई आपने उनको देखा था? जी बिलकुल बात होती थी, बताते थे कि कैसे लड़ाई या लड़ी हम लोग उन्होंने वो बताते थे, उसमें चमार रेजिमे आपके इतना उनको महसूस हुआ, उन्होंने फिर उनको मुखा देखके गोलियों से बून दिया था, जी बहुत महसूस हुआ उस चीज का के वे उन्होंने रविदास जी के उन्तिको टोटर मार लिए नहीं चीज हमको पता चली है, चोधरी चंदर सिंग के बारे में कि नहीं साल की उमर तक वह जिन्दा रहे? उनकी एटी सिक्स में उनकी डथ होगी थी, तो आभी आप क्यूंकि एक सोतंतरता सैनी के परिवार से हैं, तो कुछ सरकारी सो विधाय, कुछ पेंशन को फायदा मिलता है अप लोगों को नहीं ने हमें जो संसकार दिये हम सब अच् क्लास वन ओफिसर हैं, तो सब अच्छी पोस्ट पे हैं, सब उनकी वज़े से आज हम इस हमें बड़ा गर्व हो रहा है, इस अमनकी आज ये चमार मैमोरियल जो बना है, चमार एजिमेंट को दोबारा लोगों के जहन में आएगा, लोग सोचेंगे, कैसा लग रहा है आपन अच्छी पापाज आज हैंगी आच्छी कर्या परिया आज को ये घर आध़न के जब कार में अच्छी का तो प दाजी के साथ बेढ़ते ओंगे जोन लोग- telephone ही, के का कंई सुनाओ, अपकोर निए को रहा हैं, या वं पताते थे को वहां भी आर्मी में भी जहाँ जाँ उनोंने मतलब जॉब किया, तो सब जगे यह चीजें डिस्ट्रेशन होती हैं काफी, बहुत भीदवा होता है, हम लोग भी जैसे जॉब किया है, तो वहां भी होता है, अभी भी होता है, कि भी इस कास्ट को बहुत उससे दुर्भावना से देखा जाता है, बनुद जैसे हम तो हमारा स्टाफ जो है अगर दूसरी कास्ट का है तो वो हमें ऑफिसर देख के खुश नहीं होता तो यह भी एक है अभी भी है यह चीज के बहुत आपके अगे लेकर आना कि ताके सब बराबर रहें तो में हमारा मकसद यह उना ची के पढ़े और जागरुख हों अगर एकत जो है ड़ाई लड़का है ता बंदुक से अब इस तहें तो किसी भी कास्ट का होता था था वो सब को ले विरेंदर जी जब उस बाइसन को आप देखते हैं तो क्या आता दिमाग में दिमाग में यही आता है कि हमारे जो पेरेंट्स थे हमारे पुर्वस थे उन्होंने इतना संगर्श किया समाज को उपर अठाने के लिए हम भी उसमें से एक परसेंट उनकी शिक्षाओं पर ध्या उन्होंने भी अपने जीवन में काफी करें किये सबी जो आना गाओं से बच्चों को लेकर आते थे वहां प्री में रहते थे मैस था मार रुके डिफरेंट कॉलिजे स्कूल्स में पढ़ते थे उनका सुबह सुबह उटके जो आना जगाते थे उटो पढ़ो एक ही साथ है ना हमार पास सिख्षा का सिख्षा को जो आना अलग जगाए रखना है और वो जो उनका उदेश्य था उनको हम एक परसेंट भी अगर आगे ले जा सकते हैं तो उनका एक वो होगा आशिरवाद परिवार के लोग जो हैं जिन्होंने अपने परिवार के लोगों को याद किया और उनकी बलिदान को उनके सयोग को याद करते हुए यह जब समारक वो देखेंगे तो निशेत तोर पर उन्हें गर्व की अनुभूती होगे और जो भी लोग इसको देखेंगे वो अपने ना सिर्फ इतियास से जुड़ेंगे बल्खी हिमत भी लेंगे प्रेणा भी लेंगे और अपने उस चांदार इतियास को देखकर कुछ सीखते हुए भविशा का निर्मान करेंगे इस बाचित पर आपकी क्या राय है कमेंट करें और हमारे चैनल को फोलोग ज़रूर करें आप हमारी UPI ID Newsbeak at the rate YesBank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsbeak Foundation अकाउंट नमबर है 0235-887-0000-640 IFC code है YesB000235 बैंक का नाम YesBank है और ब्रांच है नहरु पैलेस दिली आप डोनेशन के एवेज मे इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजे टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें